जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों भौतिकी का नोबेल प्राइज़ के बारे में। दोस्तों भौतिकी का नोबेल प्राइज़ की जो जिन वैज्ञानिकों को दिया जाने वाला है उनका जो है नाम पूरी तरह से नॉमिनेट कर दिया गया है दोस्तों, जिसमें से स्विट्ज़रलैंड के जो वैज्ञानिक है मेयर और डीडीआर, और साथ ही साथ जो तीसरे वैज्ञानिक है दोस्तों वो कनाडा के रहने वाले हैं जेम्स पीबल्स। तो इन तीनों वैज्ञानिकों को जो है भौतिकी का नोबेल प्राइज़ दिया जाने वाला है, इसका जो है नॉमिनेट कर दिया गया है, जिसको दोस्तों 10 दिसंबर को इनका पुरस्कार इन्हें दे दिया जाएगा। तो दोस्तों 24 साल पहले तीनों ने खोजा था सौर मंडल से बाहर ग्रह। तो दोस्तों इन्होंने क्या किया था जिसकी वजह से इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया है, हम लोग इसके बारे में पूरी तरह से जानकारी एकत्रित करेंगे, इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखते रहिए। दोस्तों मेयर और डीडीआर को भौतिकी का नोबेल प्राइज़ जो है सौर मंडल के बाहर जो है ग्रह खोजने के लिए मिला है। दोस्तों जो सौर तारा होता है वो एक चक्कर लगाता है। तो दोस्तों दोनों ने 24 साल पहले यह घोषणा कर दी थी कि इक्यावन जो है पेगासी बी नाम से जाना गया था जिसे, तो उन्हीं के बारे में इन्होंने पहले से ही भविष्यवाणी कर दी थी। उनका जो है अभी ये प्रूफ के साथ सिद्धांत को प्रतिपादित करके उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से दिखाया है, तो इस वजह से इनकी इन्हीं खोज के लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ से नवाजा गया। दोस्तों पुरस्कार की घोषणा के बाद मेयर और उस घोषणा को याद करते हुए कहा कि किसी को भी नहीं पता था कि ऐसा हो भी सकता है। तो दोस्तों दोनों खगोलविद की इसकी खोज के लिए इस वर्ष जो है नोबेल प्राइज़ इन्हें मिला मिल रहा है। जेम्स पीबल्स को यह सम्मान भौतिकी के ब्रह्मांड विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करने के लिए दिया जा रहा है। दोस्तों उन्होंने कहा कि विज्ञान से प्यार करने मतलब जिन व्यक्तियों को विज्ञान से बहुत लगाव है उनको अंतरिक्ष विज्ञान से संबंधित नए नए खोज के बारे में उन्हें ज्ञान मिलता रहेगा और नए नए चीज़ वो सीखते रहेंगे। तो दोस्तों इस तरह से संयुक्त रूप से इन तीनों वैज्ञानिकों को लगभग छः करोड़ बावन लाख रुपए का इनाम राशि मिला है, जिन्हें संयुक्त रूप से आपस में बांटेंगे। और इन तीनों वैज्ञानिकों को दोस्तों अलग अलग से गोल्ड मेडल मिलेगा और साथ ही साथ डिप्लोमा में भी इन्हें डिप्लोमा से भी इन्हें नवाजा जाएगा। दोस्तों इनका जो सम्मान है इन्हें 10 दिसंबर को दिया जाएगा। अब तक दोस्तों जो है पूरी तरह से इस भौतिकी के क्षेत्र में तीन महिलाएं हैं जिन्हें ये भौतिकी के क्षेत्र में ये सम्मान जो है दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो अब तक की जो तीन महिलाएं हैं उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो है 1903 में मैरी क्यूरी को ये दिया गया था सम्मान, और साथ ही साथ दोस्तों उन्नीस में मारिया गोएपेपर्ट मेयर को भी ये दिया गया था, और साथ ही साथ 2018 में डोना स्ट्रैकलैंड को ये मिला था। दोस्तों दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ एक से ये जो है भौतिकी का नोबेल प्राइज़ और साथ ही साथ जो है दोस्तों पांच क्षेत्र में जो है ये स्टार्ट हुआ था, लेकिन अर्थशास्त्र में उसे बाद में जोड़ा गया था। तो इस तरह जो है दोस्तों एक सौ तेरहवां नंबर का सम्मान इस बार जो है 2019 में दिया जा रहा है। तो इस तरह दोस्तों तीन वैज्ञानिक है, मेयर और डिडियर, और साथ ही साथ एक वैज्ञानिक है आपका पीबल्स, जेम्स पीबल्स। तो आपको याद रखना है, इस तरह के क्वेश्चन जो है कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछा जाता है। और किस खोज के लिए दिया गया है दोस्तों, ये दिया गया है सौर मंडल से बाहर जो ग्रह है उसकी खोज के लिए इन्हें इस सम्मान से नवाजा जा रहा है। दोस्तों चिकित्सा के क्षेत्र में भी वैज्ञानिकों का नाम नॉमिनेट हो गया है जिनको नोबेल प्राइज़ दिया जाने वाला है। अगर उन्हें नहीं दे, नहीं देखे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके उनका वीडियो देख सकते हो दोस्तों। वहाँ पर से आपको पता चल जाएगा कौन सा क्वेश्चन कैसे बनेगा, कैसा क्वेश्चन आएगा। तो इन तीनों का नाम आपको याद रखना है दोस्तों। एक और न्यूज़ है कि जल्द ही जो है दोस्तों घोषणा हो जाएगा 9 अक्टूबर को रसायन के लिए जो है जिनको नोबेल प्राइज़ मिलने वाला है वो नॉमिनेट हो जाएगा। और 10 अक्टूबर को जो है दोस्तों साहित्य के लिए, 11 अक्टूबर के लिए शांति के लिए और 14 अक्टूबर को अर्थशास्त्र के लिए। दोस्तों साहित्य के लिए इस समय दो व्यक्तियों को जो है नॉमिनेट किया जाएगा, पिछले वर्ष नहीं मिला था, उसका जो है इस वर्ष दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इतनी जानकारी आपके लिए बहुत ही पर्याप्त रहा होगा। जितने भी क्वेश्चन बनेगा दोस्तों यहाँ से आप ज़रूर बता लोगे। तो क्या क्या नाम है एक बार मैं फिर से बता देता हूँ दोस्तों। स्विट्ज़रलैंड के है मेयर और डिडियर, मेयर और डिडियर आपको याद रखना है, मेयर, डिडियर और जेम्स पीबल्स जो है कनाडा के रहने वाले हैं। और इसकी खोज के लिए दिया गया है, इसे सौरमंडल के बाहर जो ग्रह है उसकी खोज के लिए इन्हें दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और उसका जो नाम इनके द्वारा रखा गया था वो क्या है, 51 पेगासी बी के नाम से इसे जाना गया था। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही साथ कमेंट करें अगर कोई चीज़ समझ नहीं आया है तो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मटेरियल ग्रुप में। अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े हो तो दोस्तों नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा होगा जिसमें लिखा होगा सब्सक्राइब, उस बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसे भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो लगातार आप वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा। इस वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, all the best, जय हिंद।